शर्षी जी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है उनकी समस्या भी जान लेते हैं शर्षी जी बताईए क्या सवाल है आपका नमस्ते जी सवाल करें हमारे बच्चा का में हैं उम्र है 25 ब्रस जी और इसको मिलगी के सिकायत देने जै कबसे है ये परिशानी करीब 15 साथ है और दवाय कबसे चल रही है जै बिलकूल आईए जान लेते हैं हकीम साहब से कि आपकी परिशानी का हल क्या हो सकता है हकीन साथ अधिके मिर्गी में सबसे अच्छा इलाज वही है जो आप उन्हें दे रहे हैं यह अलोपेथिक इलाज बहुत कामियाब है बिल्कुल रिस्ट मत लीजे और उन्हें वही इलाज करा हैं और मेरा काम है कि मैं सही इलाज की तरफ आपक कर दूँ कोई और कुछ भी कहता रहे लेकिन मेरा तजर्बा यह है कि जो आप इलाज ले रहे हैं वो बिल्कु सही है आप बच्चे का वही इलाज लिजे और वही संसार का बहतर इलाज माना जाता है जी एक और दर्शक है करंजीत सहाब ने हमें कॉल किया है जम्मू से करंज जी प्रेशन करें आप अकीजा असलाम ले लिएसलाम जी एक जम्मू से बोल रहा है है जी प्रेशन करें आप हम आपको सुन पारें वो सो ना पतल रहे हैं इजो आ हो पीशाव आते हम जो जाएँ परिशाब बन गया से ने उसका वह थोड़ा साइस हो गया, इसको बड़ी परिशामी तो इसका क्या लागवाई परिया तो आप समझी है। दस साल का बेटा है और पिशाब जब वो करते हैं तो उनको परिशानी होती है। तकलीफ होती है। ठीक है। उसे देखिए एक नमक आता है जिसे कलॉंजी का नमक या कलॉंजी का एस्टेक या कलॉंजी का रसायन कहते है ये देखने में सफेद होता है और जायके में नमकी नहीं होता लेकिन नमक कलॉंजी कहते हैं इसे ये सो ग्राम खरीद लें और देखिए एक चुटकी है ना आपकी इसमें जितना भी आजाए एक गिलास पाने मिला कर उसे रोज पिला दिया करिये और एक ही बार पिलाए एक ही चुटकी आप देखिए दो टीन दिन लगाता देखिए कि उसको फाइदा हो रहा है कि नहीं तकलीफ कम हो जाये तो एक ही खुराग दिया करें और ऐसा लगे कि फाइदा नहीं है तो एक बार शाम को भी आप ये एक चुटकी और भी दे सकते हैं लेकिन एक चुटकी से ही शुरू करें आपके बच्च सुमेची प्रश्न करें ये थकान पूरा दे होता है क्या होता है थकान होती है आपको उम्र कितनी है आपकी 45 साल उम्र है और थकान बहुत होती है अगर महनत करके थकान होती है तो कोई बुरी बात नहीं है इस हमर में आदमी को थकान होने लगती है और अगर बगएर महनत के थकान होती है अगर बगएर महनत के थकान हो रही है तो फिर इसके लिए आप लाज कर सकते हैं पांच बार गरम पानी रोज पिया करिए गरम गर ऐसा गरम कि जैसे चाय पीते हैं चुस्किया लेके और सुबह को धूप में निकला करिए एक घंटा धूप में रहा करिए पैदल चल सकते हैं तो पैदल चलिए ये धूप में बैठ जाया कीजिए इससे भी थकान का मर्च चला जाता है और अगर फिर भी आपको लगे के ठीक नहीं हो रहा तो दो खजूर दो अंजीर और एक केला और एक पावदूद का शेख बना के रोजाना एक बार पिया करिए इससे आपको फाइदा होना मुम्किन है जी एक और दर्शक है रजनी जी हमें कॉल कर रही है गुरु ग्राम से रजनी जी सवाल करें आप हाँ हलो जी सवाल करें हाँ जी मेरे न गुटनों में बहुत दर्द रहता है उम्र कितनी है आपकी उम्र मेरी 55 फिफ्टी फाइव और गुटनों में दर्द रहता है उसने आपकी कॉल को प्रेश्ण रहे है हकीम सहाब पटन दब गया इनका होल्ड का जी रजनी जी आप तो म मेरी बात सुनी सकती है अब तो मैं आपकी बात नहीं सुन सकता देखिए ये उम्र में ये दर्द होना संभाविक है कोई बड़ी बीमारी नहीं है लेकिन अगर आपने इसका सही इलाज नहीं किया तो ये बड़ी बीमारी बन सकती है और हम आपरशन तक चले जाते हैं तो या तो आप कैपसुल टी केर टी फोट टाइगर सुबा शाम खाएं और अगर एक ही महीने में ठीक हो जाएं तो दो तीन महीने खाएं ताकि दुबारा बीमारी नहीं लोटे या फिर आप कैपसुल की जो गौंद सिया एक बड़ा मशूर गौंद है जो जायके में बहुत क खाएं खाने के बाद तो यह सो ग्राम भी मिल गया असली तो अपने खतम होने से पहले आपके रोग को खतम करने की सलायत रखता है जे बिहार से एक और कॉलर इस वक्त हमारे साथ है शिवा जी ने हमें कॉल किया है शिवा जी प्रश्न कर सकते हैं आप हमें पसीना बहुत आता है आप से जे उम्र कितनी है आपकी तो पसीना आना तो स्वभाविक है कुछ और बताना चाहेंगे आप बहुत ज़्यादा पसीना आता है थंडे मौसम में भी बहुत ज़्यादा पसीना आता है थंडे मौसम में भी बहुत ज़्यादा पसीना आता है हाँ देखिए अगर कोई ज़रूरी जाच करानी है तो करा ले पसीना आना तो बुरी बात नहीं लेकिन बहुत जादा आना कुछ परिशानी भी कर सकता है और इसके लिए निसके भी अगर आप देखिए गौन आता है गौन मौरिंगा ये 100-200 ग्राम खरीद ले और इसको पौडर बना ले रो मैटिरिल ले गौन मौरिंगा सफेद वाला लेना सफेद ही चाहिए आपके लिए और यही असली होता है गौन मौरिंगा सफेद इसको पौडर बना ले रो मैटिरिल लेकर और आदा ग्र सुबा आधा गिराम शाम पानी में मिलाकर और आप पी लिया करें इससे आपकी परिशानी ठीक होना मुम्किन है जे वाकए में एक और दर्शक है गौालियर से हमें कॉल किया है धिरेंद्र जी ने बताइए क्या सवाल करना चाहते हैं अच्छा ये समस्या कब से है आपके साथ और उम्र कितनी है आपकी उम्र मेरी 30 सार और इसमस्या बीच में सही हो जादी थी लेकिन हो जादा है चली जाती है आजाती है अचानक दिक्कत हो जाती है दवाए जी आदी कि कोरोना को भी आप जिसे लोगों से बहुत प्रेम है तो बहुत एहतियात वाली जिन्दगी गुजारिये जब तक कोरोना काल रहे अच्छा ये कोई बड़ी बात नहीं है इसका ठीक होना ये मुमकि है और मैं एक नस्का अक्सर शेयर करता हूँ आप तो जानते हैं कि ये दो तीन चीज़े लिख लीज़े आप लिखेंगे नहीं तो आपको कुछ फाइदा नहीं होगा देखें लिसोडा लिसोडा अलसी उन्नाब ये तीन चीज़े आप ले सो सो ग्राम और सो ग्राम आपक पीपले लिजे सो ग्राम वो सौरी पीपले तीस ग्राम लेनी है और बाके चीज़े सो सो ग्राम इनको पाउडर बनाके एक चमश सुबा एक चमश शाम पानी से लिया करें और गरम पानी पिया करें जब भी पिये दिन में पांच-छे बार गरम पानी पी लिए तो बहुत फाइदा होगा और ठंडी परवर्ती की चीज़े छोड़ दें जैसे खटी चीज़े और ठंडी चीज़े खाना बंद कर दें दो तीन महीने के लिए तो आप मुकंबल दौर पर ठीक हो सकते हैं एक और दर्शक है हरीश चंद जी ने हमें कॉल किया है मत्रह से स्वागत है कारेकरम में किस तरह की परेशानी आपके सामने हैं बताएं पी अपूरी बात बोलिए पूरी बात वूलिए जी ठीक है दीके पैरों के दर्थ का तो जो मैं नस्खा बताता हूं वो बहुत कामयाव है बहुत कामयाव है और वो दो तरीके हैं बस उसको अच्छा करने के एक तो गॉंसिया अगर मिल जाए असली अभी किसी के फोन आया था उन्हों नकली गॉंसिया ले लिए कहीं से गॉ करवा होता है बहुत मैं बताता हूं कहरें करवा नहीं है और गॉंसिया एक काले गॉंसिया को कहते हैं यह इन्तहाई करवा होता है मैंने अपने जीवन में इत्ती करवी चीज नहीं पाई है और असली जिसको मिल गया समझ लिए उसका काम हो गया तो यह तो वो मिल जाए ग ग्राम सुबा शाम खाएं, पानी या बगर चर्बी के दूर से इस्तमाल करें, और सो ग्राम भी अगर मिल गया तो आप फाइदा पहुचा कर ही खतम होता ही, सो ग्राम भी जब तक आपका रोग नहीं जाला जाता, जब तक ये खतम नहीं होता, या फिर कैपसूल टी केर आता पा सकते हैं, जाले उम्मीद करते हैं कि आपको अपने सवाल के जवाब मिल गया होगा, एक और दर्शक है, राशी जी ने हमें काल किया है, राशी जी बताएं, किस तरह की बिमारी है, जिसने आपको घहा रा हुआ है? हलो, राशी जी बताएं, नमस्ते जी बताएं जी आदा राशी जी बताएं जी आदा राशी जी बताएं क्या सवाल मुझे परिशानी ये है मेरी उमर है 40 जी बताएं हम आपको सुन पा रहें राशी जी जी तो मैंने अपना MRI कराया था उसमे नशे रीक आई हैं जी और मुझे उपने बैटने में इसनी परिशानी होती है कि जैसे मैं नहाती हूँ या मुझे बैट जाती हूँ तो मुझे हाथों के सारे से उपना पड़ता है मनला बुष्णों में मेरे कुल को सक्ती नहीं है किसी इस उमर में कमजोरी आती है 2014-45 में हमारी नसों में कमजोरी आती है और part of body में कमजोरी आती है तो अब गबराई ये एक पड़ाव है जिन्दगी का जहां हमें अपनी युनानी रिपेर करानी चाहिए अच्छा यूनानी रिपेर का तरीका एक तो ये घरेल नुस्खा आप इस्तमाल करें और आपको फायदा हो जाए कोशिश मेरी यही रहती है कि घरेल नुस्खा कोई बता दूँ एक घरेल नुस्खा जिसे हम गौन सियाह कहते हैं काला गौन आता है ये बहुत कड़वा होता है असली मिल जाए अगर नखलीJust सो गौन भी अगर असली मिल गया है नकली बहुत मिलता है तो फिर आपको पहरे फायदा होगा पर ये गौन खतम होगा तो यह बहुत अच्छा गौंत है अगर आपको मिल जाए रो मैट्रीन लेना और पाउडर बनाकर आप आधाधा गिराम खाना शुरू करें जी तो उमीद करते हैं कि आपकी समस्या जल्द से जल्द दूर हो जाएगी एक और दर्शक है गुरुग्राम से हमें कॉल किया है जै सब्सक्राइब जैजी क्या सवाल है आपका? अलो? जी सवाल करें मेरा मने आएं किसी काई लेरो होगी? आवास आफ नहीं आरे भाई आपकी? मैं पैसर समता हूँ जी और बीपी प्लस अस्तमा दो तीस ता मैं लाज कमरा गया तो अस्तमा भी ज्यादा तो नहीं है सांस वगरा नहीं बुलता मगर वो पख लेता हूँ प्लस जो भी मूमी कंट्रोल में उसका ली मेडिसिन कर रहा है मैं चाहरा था है यह देसी दवाज रही जी ठीक है एक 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 चीज़ का इलाज करिए आप पहले अस्तमा से निमट लीजे अस्तमा इस वक्त बहुत परिशानी वाला है क्योंकि हमारे पुरे दुनिया में एक एक बीमारी चल लए जिस अस्तमा वाले को सबसे पहले परिशान करती है तो एक तो गरम पानी पाँच बार पिया करें और देसी नस्खा एक बता देता हूँ आपको वो आप खुद बना कर और इस्तमाल करें आपको फायदा मुम्किन है खटी चीज़ छोड़ दें बिलकुल और देखिए सपिस्तान उननाब और अलसी सो सो गराम खरीद लें और आपके किचन में होते हैं पीपले पीपले लीज़े तीज़ गराम इसमें मिलाकर पाउडर बनाएं और एक चम्मश सुबा एक चम्मश शाम खाया करें आपको फायदा मुम्किन है